आज हम इस वीडियो में माध्य के सापेक्ष madhya vichalan ज्ञात करना सीखेंगे, यानी मीन डेविएशन निकालना है फ्रॉम मीन। ठीक है, यहाँ पर आपको ये जो डेटा दे रखे हैं, ठीक है, इन डेटा में आप गौर से देखेंगे तो यहाँ पर आपके पास फ्रीक्वेंसी नहीं है, इनकी इनकी बारंबारता नहीं है। अब आपको यहाँ पर madhya vichalan निकालना है, मीन डेविएशन निकालना है, ठीक है ना। लेकिन मीन डेविएशन निकालना वो भी किससे निकालना, मीन से। तो पहला काम तो हमारा क्या होगा कि बेटा हमें यहाँ पर मीन निकालना पड़ेगा। क्या निकालना पड़ेगा, मीन। मीन मीन्स माध्य, यानी कि आपको अक्स बार निकालना पड़ेगा। तो पहला काम आपका होगा अक्स बार। अब यहाँ पर अक्स बार का फॉर्मूला क्या बनेगा, क्योंकि हमारे पास फ्रीक्वेंसी तो है नहीं, फ्रीक्वेंसी नहीं होती है तो अक्स बार यानी कि जो मीन होता है इसका फॉर्मूला होता है सिग्मा अक्स। ये जितने भी आपको डेटा दे रहे हैं इन सबको आपको ऐड कर लेना है और फिर इनमें इन्हीं के नंबर का आपको डिवाइड लगा लेना है। तो यहाँ से हमें किसका पता चल जाएगा, मीन का पता चल जाएगा। अगर इसके साथ फ्रीक्वेंसी और होती, अक्स बार और मतलब वो एफ और होता, तो उस टाइम पर यहाँ पर अक्स बार है ना बेटा, वो उसका formula sigma F X upon sigma F हो जाता। ये जो सिग्मा एफ है ना, इसी को अपन एन भी कहते हैं, ठीक है, नंबर ऑफ डेटा। जो भी आपको डेटा दे रही है, जो आंकड़े दे रखे हैं, उनकी जो टोटल संख्या है ना, वही एन होता है या वही एफ होता है जोड़ में, ठीक है। तो ये दो फॉर्मूले, तो फिलहाल इस क्वेश्चन के लिए ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे अपन, ये वाला फॉर्मूला अप्लाई हो नहीं पाएगा क्योंकि हमारे पास फ्रीक्वेंसी है नहीं। तो पहले तो अपन निकालेंगे इसमें क्या, मीन। मीन निकालने के बाद में आप निकालोगे यहाँ पर मीन डेविएशन एमडी। तो एमडी का यहाँ पर फॉर्मूला क्या बनेगा, या तो अपनी टेबल आ जाएगी, मैं फॉर्मूला आपको यहाँ लेकर के दिखाता हूँ। उसका फॉर्मूला बनेगा सिर्फ और सिग्मा मॉडुलस में रहेगा आपका कौन, अक्स और माइनस अक्स बार अपॉन एन, बस यही उसका यहाँ पर क्या बन जाएगा, एक फॉर्मूला बन जाएगा, ये ध्यान रखना है। हाँ, फॉर्मूले में आप देखते हो कि यहाँ पर अक्स के साथ आई भी लगा हुआ होता है, तो इस आई का मतलब होता है कि जैसे मैं इस अक्स के आई लगा देता तो इसको मैं अक्स वन पर देता, इसको अक्स टू, आई जो है वो एक से लेकर के आपका एन तक वैल्यू ले लेता, तो X one, X two, X three, X four, X five, X six चलता। लेकिन अपन न भी लगाएं तो कोई दिक्कत नहीं, तो मैं यहाँ पर आई नहीं लगाऊंगा, अपन डायरेक्ट इसी प्रकार से इसको करने वाले हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन की डिटेल आपको समझ में आ गई। तो हमें ये वाला यहाँ पर निकालना है, ये जो फॉर्मूला है ना वो किसका है, मीन डेविएशन का है, madhya vichalan का। लेकिन हमें सबसे पहले मीन निकालना है, क्योंकि माध्य के सापेक्ष ही आपको madhya vichalan निकालना, तो पहले आपको माध्य निकालना पड़ेगा। तो चलो अपन माध्य की तरफ जाते हैं। माध्य निकालने के लिए सबसे पहले आपको ये जो फॉर्मूला था वो अप्लाई करने के लिए ये जो अक्स है ना, इसका क्या चाहिए आपको, सम चाहिए, इसको अपन कहेंगे सिग्मा अक्स। तो हम इनको यहाँ पर ऐड करते हैं, देख कितना आता है, चार और सात हो जाएंगे ग्यारह, ग्यारह और नौ कितने हो जाएंगे बीस, बीस और आठ हो जाएंगे अट्ठाईस, अट्ठाईस और दो तीस, तीस और दस चालीस, हासिल के चार, पाँच छः सात आठ। तो इसका जो सम है ना वो तो कितना आ गया यहाँ पर एट्टी आ गया। अब हमें क्या निकालना है यहाँ पर, अक्ष बार।
तो एक्स बार के लिए फॉर्मूला क्या बनेगा, यानी आंकड़ों का योग बटे आंकड़ों की संख्या या परीक्षणों का योग बटे परीक्षणों की संख्या, ठीक है। तो इनको आपने जोड़ ही लिया, तो एक्स बार बराबर होगा 80, यानी इनका जोड़ तो 80 आ गया। अब इन्हीं की संख्या, तो 1 2 3 4 5 6 7 8, यहाँ पर जो 8 है ना वो कौन है, एन। तो एन की वैल्यू यहाँ पर इस क्वेश्चन में 8 रहेगी, ठीक है। तो एन बराबर 8 और एक्स बार बराबर हो जाएगा 80 बटे 8, 80 में आप 8 का भाग लगा दीजिए तो आपको क्या मिल जाएगा, 10 मिल जाएगा, ठीक है। अब हमें यहाँ पर क्या निकालना है, मीन डेविएशन निकालना है। अब मीन डेविएशन निकालने के लिए जब हमारे पास फ्रीक्वेंसी ना हो, जब फ्रीक्वेंसी होगी तब तो मीन डेविएशन का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, sigma F mod X minus X bar upon N. लेकिन जब फ्रीक्वेंसी नहीं होती है, जब एफ ही नहीं होता तो ये वाला पार्ट यहाँ से हट जाएगा और यही फॉर्मूला आपका क्या हो जाएगा, sigma X minus X bar mod के साथ अपॉन एन। ये इसका फॉर्मूला होगा, ठीक है, मीन डेविएशन का। तो अपन ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे तो अब हमें किसकी रिक्वायरमेंट है, एक्स माइनस एक्स बार की रिक्वायरमेंट है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे एक्स माइनस एक्स बार, वो भी मोड के साथ। तो अब इस लाइन में एक्स कितना है, 4, और एक्स बार कितना था आपके पास, 10, ठीक है। 4 माइनस 10 का मतलब कितना होता है, 6 माइनस का, पर मोड का मतलब होता है कि जो भी चिन्ह हो आपको पॉजिटिव लेना, चाहे नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो। तो 4 माइनस 10 यहाँ पर 6 के बराबर हो जाएगा। इसी प्रकार से x की जगह तो आप रखोगे 7 और x बार की जगह कितना आएगा आपका 10। 7 माइनस 10 यानी कि 3, नेगेटिव था लेकिन यहाँ पर पॉजिटिव बनेगा। फिर आप लिखोगे यहाँ पर 8 माइनस 10 यानी कि यहाँ पर भी पॉजिटिव 2 आ जाएगा। 9 माइनस 10, 9 माइनस 10 है वो भी कितना होगा, 1 हो जाएगा प्लस का। अब की बार आप यहाँ पर लिखोगे 10 माइनस 10, तो 10 माइनस 10 की जो वैल्यू है ना वो 0 हो जाएगी। यहाँ पर अपन लिखेंगे 12 minus 10, 12 minus 10 is equal to कितना हो जाएगा, 2। फिर आप लिखोगे यहाँ पर 13 माइनस 10 जो किसके इक्वल हो जाएगा, 3 के इक्वल हो जाएगा। फिर यहाँ पर लिखोगे आप 17 माइनस 10 जो 7 के इक्वल हो जाएगा। तो ये जो हमारे पास डेटा आया ना वो किसके आए हैं, एक्स माइनस एक्स बार के आए हैं। लेकिन यहाँ पर आपको क्या करना है, सिग्मा लगाना है, क्योंकि यहाँ पर जो हमारा एमडी का जो फॉर्मूला बनेगा मीन डेविएशन का वो ये वाला होगा। हमारा क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होगा, ठीक है। वो तो यहाँ पर लागू हो नहीं सकता क्योंकि वहां पर तो फ्रीक्वेंसी आ रही है और हमारे क्वेश्चन में है नहीं। तो इसका आपको करना है सिग्मा मीन्स सम करना है, जोड़ना है। तो इसको अपन यहाँ पर जोड़ देंगे। तो देखो इसको हम जोड़ते हैं, जोड़ने के बाद में यहाँ पर हम डिटेल लिख सकते हैं sigma X minus X bar, छह तीन नौ, नौ और दो ग्यारह, ग्यारह और एक बारह, बारह और दो कितने हो जाएंगे आपके पास चौदह, चौदह और दस हो जाएंगे चौबीस। तो यहाँ पर आ जाएगा आपके पास ट्वेंटी फोर। अब आप फॉर्मूले में रखोगे तो इसकी जगह तो आप कितना लिखने वाले हो, ट्वेंटी फोर, और अपॉन एन की वैल्यू कितनी आई थी हमारे पास 8, तो आप 24 को 8 से डिवाइड कर देंगे ना तो आठ तीन चौबीस, ठीक है। तो यहाँ पर जो मीन डेविएशन है ना वो कितना आ जाएगा हमारे पास 3 आ जाएगा। Mean deviation From Mean यानी माध्य से लिया गया madhya vichalan हमारे पास कितना आ जाएगा, 3 आ जाएगा। हाँ, अगर क्वेश्चन में आपसे मीन यानी माध्य पूछा जाता, समांतर माध्य पूछा जाता तो वो कितना हो जाता है यहाँ पर 10। ये जो 10 है ना ये यहाँ पर क्या है, माध्य ही है, सिर्फ माध्य है, ये इसको आप मीन ही कहेंगे, ठीक है। तो ये तो हो गया माध्य या मीन। और ये जो एमडी है ना ये है मेन डेविएशन यानी मीन डेविएशन बोल दो इसको, और दूसरा आप इसको madhya vichalan भी कह सकते हो, ठीक है। मीन डेविएशन कितना आया 3 और madhya vichalan भी कितना आया 3। जब फ्रीक्वेंसी होगी तो आपको बस इतना ही चेंज और करना है कि यहाँ पर एक एफ जो और आएगा एक्स्ट्रा उससे आप इसको मल्टीप्लाई और कर देना है। तो अगर आप लोगों को ये अच्छे से क्वेश्चन समझ में आ गया हो कि अपन माध्य के सापेक्ष madhya vichalan कैसे निकाल सकते हैं, तो जरूर आप वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।